आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी महाराज की।
परम पूज्य श्री Aaditya सागर जी महाराज की जय। संघ की जय।
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति हमें सिखाती है कि हमें परिवर्तन लाते रहना चाहिए। ये जीवन परिवर्तनशील है। अगर आप स्थायित्व ले आए तो आप जी नहीं पाएँगे। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो परिवर्तनशील होती है और उनके परिवर्तन को हमें स्वीकारना चाहिए, परिवर्तन करना भी चाहिए। सीधे सीधे उन चीज़ों को आप ले नहीं सकते। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको सीधे सीधे ले ले सकते हैं, व्यक्ति भी वस्तु भी, और कुछ ऐसे होते हैं जिनको बदलना चाहिए अथवा जिनके बदलने पर उनको अपन स्वीकार कर सकते हैं। ये बात आज समझना बहुत आवश्यक है। जैसे काजू का फल होता है, तो काजू का जो फल होता है व्यक्ति सीधे सीधे नहीं खाता। उस काजू के फल को व्यक्ति को पहले वृक्ष से निकालना पड़ता है, उसके ऊपर एक फल और आता है, उसको अलग करना पड़ता है और इस काजू को वो छिलके अलग करके सेकना पड़ता है, तब कहीं जाकर के वो काजू आपके खाने लायक हो पाता है। ऐसे नहीं बनता, काजू का फल ऐसे नहीं खाया जाता। तो कुछ ना कुछ परिवर्तन करके उसको खाया जाता है, कुछ ना कुछ परिवर्तन करके उसको खाया जाता है। लेकिन आप देखो कि सेब फल होता है, सेब फल, उसको तो आप अगर धो के खाना चाहो तो खा लेते हो। काजू का वृक्ष कभी आपने देखा हो, नहीं देखा तो ज़रूर देखना। एक सेब फल जैसा फल उसमें आता है और नीचे उसके काजू लटकता है, काजू उसके नीचे लटकता है। ये जो फल होता है ऊपर वाला, इससे बनती है कैश्यू वाइन, और फल तोड़ने के लगभग दो घंटे बाद खराब हो जाता है। अगर मिठास की बात की जाए तो उस फल की मिठास किसी भी फल से कम नहीं होती, बहुत बहुत मीठा होता है वो फल। लेकिन देखो आप उसको तो सीधा खा लेते हैं, लेकिन जो फल होता है फल, उसको सीधा नहीं खाया जाता, उसको परिवर्तित करके लिया जाता है। जीवन में बहुत सारी चीज़ें आपको परिवर्तन के साथ स्वीकारना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें आप सीधे सीधे भी स्वीकार सकते हो। ये लाइफ है, इसमें बहुत सारे फेसेस आते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं, उनको फिर वैसे ही एक्सेप्ट करना चाहिए। जो जिनको बदल सकते हो उनको बदल लो, और जिनको नहीं बदल सकते उनको स्वीकार लो। प्रकृति की बहुत सारी चीज़ें आप सीधे सीधे स्वीकारते हो, प्रकृति की बहुत सारी चीज़ें आप सीधे सीधे स्वीकारते हो और बहुत सारी चीज़ों को आप बदलते हो।
कभी आप लोगों ने जब भोजन बनाए हो या सैलड खाई हो, तो जब आप सैलड खाते हो तो उसमें ककड़ी को विष निकाल करके लेते हो और टमाटर के सिर्फ स्लाइस करके रख लेते हो। नमक दोनों में बराबर डालते हैं। ये प्रकृति समझा रही है आपको कि कुछ चीज़ें परिवर्तन करने वाली होना चाहिए और कुछ चीज़ें सीधे सीधे वाली होना चाहिए। इसलिए आज की नीति भी कह रही है कि जो बदलने लायक है उसे बदलें, जो बदलने लायक नहीं है उसको स्वीकार लें, और जो हानिकारक हो उसे छोड़ दें। तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं आपके जीवन के लिए। जो बदलने लायक हो उसे बदलें, जो व्यक्ति या वस्तु बदलने लायक नहीं है उसे वैसा का वैसा स्वीकार लें, और जो वास्तविकता में हानिकारक है उसको छोड़ने में, उससे दूर होने में देर न लगाए। चाहे चेतन हो, अचेतन हो, व्यक्ति हो, वस्तु हो। कितनी भूख लगी हो आपको, कितनी ही भूख लगी हो आपको, और अगर आपके घर में दूध रखा है और अगर दूध में अगर छिपकली गिर गई है तो वो दूध आप नहीं पियोगे। रात को भले ही पानी पी के सो जाओ, आप बदल नहीं सकते उसको, आप बदल नहीं सकते उसको। अब वो छोड़ने लायक है क्योंकि वो हानिकारक हो गया, क्योंकि वो हानिकारक हो गया, इसलिए बदलने लायक नहीं। तो जो बदलने लायक है उसको ज़रूर बदलें, लेकिन जो बदलने लायक नहीं हो रहा है, जो बदल नहीं रहा है, जीवन में अगर शांति चाहते तो उसको स्वीकार लें। अगर आप जीवन में शांति चाहते हो तो उसको एक्सेप्ट कर लो। Change the changeable, accept the unchangeable, left the harmful. बात छोटी सी है, तीन लाइनों की है, लेकिन जीवन में इससे बड़ी शांति कभी नहीं आएगी। आपने शादी कर ली, आप पति से कह रहे हैं कि गुटखा खाना छोड़ दो, मंदिर जाना प्रारंभ कर दो, धार्मिक प्रवृत्ति लाओ, वो नहीं ला रहा है, उसको स्वीकार कर लो कि अपन कुछ नहीं कर सकते। बेटा है, आपने उससे कहा बेटा मंदिर जाओ, उसने कहा जैसा माँ तुम बोलोगी वैसा मैं करता हूँ, ठीक है, वो मंदिर गया है। चेंज द चेंजेबल, वो जो है वो चेंज हो रहा है ना, तो उसको चेंज कर लो, और नहीं हो रहा उसको एक्सेप्ट कर लो कि कुछ दिन का जीवन है, साथ में जी लो, फिर वो अपने रास्ते अपन अपने रास्ते। और अगर वो नहीं मान रहा, सबसे व्यसन कर रहा है, आपको बहुत मारता है, पीटता है, नहीं समझता है बात, लेफ्ट द हार्मफुल, दूर होकर के शांति से जीना अच्छा है। कुछ लोगों की नज़दीकियाँ बहुत ज़रूरी हैं, कुछ लोगों की दूरियाँ बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन जितनी नज़दीकियाँ हैं उतनी रखें, उससे ज़्यादा ना रखें। जितनी दूरियाँ ज़रूरी हैं उतनी रखें, उससे ज़्यादा ना रखें। तवे पर ही रोटी बनती है और तवे पर ही रोटी, रोटी तवे पर बनती है, रोटी तवे पर जलती है।
तो अपने पास होना चाहिए बुद्धि। पके हुए भोजन को आप अग्नि पर नहीं रखते, लेकिन भोजन पक जाए, जब भोजन पक जाए तो आप उसको अग्नि पर नहीं रखते, लेकिन अगर भोजन पक रहा है तो आप उसको अग्नि का संयोग देते हो। रोटी भी तवे से निकाल करके अग्नि पर रखी जाती है कि ये पक जाए, फुल्का बन जाए, करते ना। बस तो यही बात कहना है कि जिसका निकटता, जिसका सामीप जितना चाहिए उतना ही रखें, उससे ज़्यादा ना करें। ज़्यादा रखोगे तो हानिकारक है। चेंज द चेंजेबल, जो बदलने लायक है उसको बदल दें। बहुत सारे लोग जो होते हैं सरल स्वभावी होते हैं, उनकी प्रक्रिया, उनकी प्रकृति आप बदल सकते हो। जब बच्चे छोटे रहते हैं तो उनको आप धर्म के अनुसार, अपने अनुसार ढाल सकते हो। एक बात सोचना, आपके एक साल के बच्चे को, छः महीने के बच्चे को ये नहीं पता कि नमक क्या होता है, उसको नहीं पता कि मूंग की दाल क्या होती है, उसको ये भी नहीं पता कि शक्कर क्या होती है, उसको नहीं पता अचार कुरकुरे क्या होते हैं, उसको नहीं पता कि मोबाइल क्या होता है, उसको कुछ भी नहीं पता है, उसको नहीं पता है, लेकिन आपको पता है। अगर आप उसको नमक नहीं खिलाओगे तो कभी नमक नहीं खाए, उसका जीवन चलेगा। दूध में सारे तत्व होते हैं, खट्टा भी होता है, मीठा भी होता है, लेकिन उसको आप नमक स्पर्शित करा दो, चटाते हो कि बेटा नमक खाओ, दाल खाओ। अगर आप उसको शुरू से वैसा ढाल के रखते तो वैसा ही बन के रहता। तो अगर आप चाहते हो कि जीवन में शांति बनी रहे तो जो बच्चों के लिए खासकर कह रहा हूँ कि आप उनको स्टार्टिंग से ही परिवर्तित करें, फ्रॉम द फर्स्ट डे. आप चाहते हो कि आपका बच्चा धार्मिक हो, मंदिर जाए, कपड़े ढंग के पहने, ढंग की पढ़ाई करे, एक अच्छा व्यापारी बने, ऊंचा आदमी बने, अच्छा व्यक्ति बने, नीतिवान बने, नैतिक बने, तो आपको फ्रॉम द फर्स्ट डे उसको वैसा ढाल के रखना चाहिए। बेटा मैं तुमको अपने पास ही रखूँगा, तुमको जो कुछ करना है मेरे पास रह के करना है। तो आपका बच्चा अपने पास रह कर के सब कुछ करके दिखाए। दुनिया में इतने आईएएस बन रहे हैं, इतने बच्चे सीए बन रहे हैं, क्या सभी बाहर पढ़ के ही होते हैं क्या? जो बाहर पढ़ने गए हैं, बाहर पढ़ने के बाद भी जिन्होंने अंदर समझे ये बात को, वही तो आगे बढ़ पाए। तो अपने बच्चों को स्टार्टिंग से चेंज करें, क्योंकि उस समय चेंजेबल है, उसके बाद चेंजेबल नहीं है। आप लोगों ने देखा हो ना देखा हो, मैंने देखा है दादी माँ को, वो छोटे बच्चे के लिए एक सरसों और राई के दाने की तकिया बनाती है, छोटी सी तकिया बनाती है और उसमें उसको सुलाती है। क्यों? ताकि उसके सिर का शेप अच्छा आ जाए। एक बात और देखना, मालिश वाली बाई आती है, उस पूरे शरीर में उसके बेसन लगाती है ताकि इसके रोम खंड निकल जाए, और वो उसके बाद उसकी बॉडी को एक शेप देती है। क्यों देती है? क्योंकि अभी वो चेंजेबल है।
बाद में चेंजेबल नहीं है। जहाँ थोड़े दिन निकले, फिर आप चाहे मालिश करो, चाहे कुछ भी करो, उसका सिर का वैसा आकार बन चुका है, शरीर वैसा हो चुका है, अब कुछ नहीं होगा। उस समय चेंज कर सकते हैं, चेंज द चेंजेबल. टाइमिंग बहुत इसमें इंपॉर्टेंट रखती है जीवन में, ये टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट रखती है। चेंज द चेंजेबल, जो परिवर्तन जिसका कर सकते हो उसको बदलो, लेकिन जिसका परिवर्तन नहीं कर सकते फिर उसको स्वीकार करो कि ये हमारे साथ ऐसा ही रहेगा, ये हमारे साथ जीवन में समय ऐसा ही चलेगा। अगर आपने चेंजेबल को चेंज कर लिया तो ठीक है, और अनचेंजेबल को एक्सेप्ट कर लिया, बहुत ज़्यादा शांति मिलेगी। कुछ लोगों के स्वभाव को आप बदल नहीं सकते, तो जिन लोगों के स्वभाव को आप बदल नहीं सकते उनको एक्सेप्ट करते जाओ। जिन लोगों के स्वभाव को आप बदल नहीं सकते उसको स्वीकार लो, जीवन में शांति आ जाए। मैं मुंबई गया था प्रवचन के लिए, और वहाँ का अपना अपना ट्रेंड है सब जगह का। तो उन्होंने बोला कि भैया जी हमारे यहाँ तो दोपहर के बारह बजे के बाद ही भोजन के लिए ले जाते हैं, दस लक्षण पर्व में। तो सुबह एक क्लास, अभिषेक पूजन विधान, प्रवचन, उसके बाद मैं जाता था अपने स्थान पर वापस, जहाँ हम रुके थे दो किलोमीटर दूर, वहाँ सामायिक करता था। सामायिक के बाद वो भोजन के लिए ले आते थे। नई जगह, कभी मिर्ची ज़्यादा हो जाती थी, कभी कोई चीज़ कम हो जाती थी, लेकिन हम वहाँ बहुत शांति से जिए। क्यों? क्योंकि अपन ने निर्णय कर लिया था कि एक्सेप्ट द अनचेंजेबल, उनकी प्रक्रिया वैसी है, लेकिन अपने व्रतों में हम कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। लेकिन जो एक्सेप्ट करने वाली बात है वो भी एक्सेप्ट करना चाहिए। बहुत सारे लोगों को जो आपके साथ संबंध में है, परिवार के हैं, उनको आप चेंज नहीं कर सकते हो, उनको एक्सेप्ट कर लो ताकि शांति बनी रहे। शांति बनी रहे ताकि बस और कुछ नहीं है। मेरा तो ये मानना है कि जीवन में खुद की शांति और खुद के आनंद से बढ़ के दूसरी कोई चीज़ नहीं है। रास्ता सही होना चाहिए, निर्णय सही होना चाहिए, शांति का जीवन जियो। ज़्यादा भाग दौड़ करने से, ज़्यादा कमाने से, ज़्यादा यशा कीर्ति के पीछे भागने से इस समाज में मेरा नाम चलेगा, कुछ नहीं होगा। जगत में कोई ना परमानेंट, जगत में कोई ना परमानेंट, लेडीज हो या जेंट्स, जगत में कोई ना परमानेंट, चाहे धोती पहनो या पैंट, जगत में कोई ना परमानेंट। जब कोई परमानेंट नहीं है, ना आप परमानेंट, ना वो व्यक्ति परमानेंट है, ना आपका नेचर परमानेंट है, ना उसका नेचर परमानेंट है, तो क्यों अपन ज़्यादा लोड लें?
हाँ महाराज जी एक
Accept the, accept the unchangeable, जो परिवर्तन के योग्य नहीं है उसको स्वीकार लो, और इसके लिए ओम इग्नोराय नमः करना ही पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं है।
ज़रूरी नहीं कि हम जिसके साथ रह रहे हैं, जिसको पसंद कर रहे हैं, उसकी हम हर बात पसंद करते हो। ज़रूरी नहीं कि जो हमारे साथ रहते हैं वो उनको हमारी हर बात पसंद हो। वो भी तो कुछ चीज़ें छोड़ छोड़ के हमें पसंद कर रहे हैं। केले, केला अपन खरीद के लाते हैं तो छिलका कोई नहीं खाता, छिलके को तो अलग ही कर देते हैं, खाते तो उसका फल ही है ना। जबकि केला खाना है, सीताफल खाते हो आप लोग, पता है कि सीताफल ऐसे नहीं खाने मिलेगा, ऊपर का निकालो, अंदर का बीजा निकालो तब मिलेगा, ये आपको पता है, पता है कि नहीं? फिर भी आप वो लेते हो। तो जहाँ जहाँ आप चेंज कर सकते हो उसको चेंज करते हो ना। बाकी अगर चेंज करने लायक नहीं हो तो सर्वश्रेष्ठ है लेफ्ट द हार्मफुल, जो हानिकारक हो उसको छोड़ दो, क्योंकि अपने जीवन की शांति, अपने जीवन का आनंद सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे महत्वपूर्ण है। आप देखो कि आप जब ठंडी के मौसम में बाहर निकलते हो तो आप मौसम को बदल नहीं पाते हो, खुद को बदलते हो। जब गर्मी में बाहर निकलते हो तो आप दुनिया को बदल नहीं सकते हो, मौसम को बदल नहीं सकते हो, आप खुद को बदलते हो। और जब आप बरसात के समय बाहर निकलते हो तो पानी को कहाँ रोक पाते हो, खुद को बदलते हो। प्रकृति ने सिखाया है कि खुद को बदलो, और नहीं बदल सकते हो तो लेफ्ट द अनचेंजेबल. ज़्यादा आपको लग रहा है गर्मी बहुत तेज है, मत निकलो बाहर, घर पे रहो सुकून से। अपने जीवन का आनंद, अपने जीवन की शांति, ये दो चीज बहुत महत्वपूर्ण है। अपने जीवन का आनंद और अपने जीवन की शांति, इन दो चीजों से कभी विमुख नहीं होना। इनके लिए जो कर सकते हो सब कर लेना, क्योंकि रहना आपके साथ वही है, जाना कुछ भी नहीं है आपके साथ। जिनकी शादी को चालीस साल हो गए, पचास साल हो गए, पच्चीस साल हो गए, वो देखे अपने जीवन को क्या हो रहा है। बिल्कुल जो अंतिम समय का वक्त है कि बस आखिरी सांस चल रही है, सांस छूट रही है, अब धीरे धीरे मुख से पानी निकलना भी चालू हो गया है। बिल्कुल एट द एंड पॉइंट है, आत्मा शरीर को छोड़ के जा रही है, आत्मा शरीर को छोड़ के जा रही है। आपके साथ क्या जा रहा है, आपके साथ क्या जा रहा है? जितना जीवन तुमने शांति से जिया है, जितना जीवन तुमने आनंद से जिया है, बस सिर्फ और सिर्फ वो ही तुम्हारे साथ जा रहा है। तो क्यों अपन विकल्प करें, क्यों अपन संकल्प करें? जो हानिकारक है उसको छोड़ दें, जो हानिकारक है उसे दूर हो जाए। जो आपको लग रहा है कि हानिकारक है और हानिकारक नहीं है उसको ना छोड़ें। जो वास्तविकता है, सच है, जीवन का ट्रुथ है, उसको एक्सेप्ट जरूर करें। Leave the harmful, left the harmful, left the harmful.
अगर आपने मेरी बात स्वीकार ली तो तो जीवन का आनंद है। एक्सेप्टेंस आना चाहिए लाइफ में, बहुत सारी चीज़ों की एक्सेप्टेंस आना चाहिए। अगर आपके पास जीवन में एक्सेप्टेंस नहीं है बहुत सारी चीज़ों की, तो किसी भी परिस्थिति में एक वो जो अंदर से खुशी होती है ना, वो कभी नहीं मिल सकती, कभी नहीं मिल सकती। वो आपको मिलेगी तभी जब आप एक्सेप्टेंस लाओगे लाइफ में। आप रास्ते में जा रहे हो, एक व्यक्ति बहुत तेज गाड़ी से निकल रहा है और उसने आपके ऊपर कीचड़ उछाल दी है, कोई बात, अब वो गाड़ी तो निकल गई, कीचड़ भी आ चुका है, रुक करके उससे लड़ने झगड़ने से क्या होगा? क्या वहीं रोड में कपड़े उतार के दे रहे हो उसको कि वो धोके दे रहे हैं? नहीं दे रहा ना। तो क्या करना चाहिए? एक्सेप्ट करो, गंदा हो चुका है कपड़ा, बदल लेंगे। कपड़ा गंदा हो चुका है, हम अपने भाव तो गंदे ना करें, हम अपने भाव तो गंदे ना करें। एक्सेप्टेंस लाओ लाइफ में, जो भी चीज़ें आपके साथ घटित हो रही हैं उसको एक्सेप्टेंस लाओ और हमारा जीवन ऐसा ऐसा जियो, खुश होकर के शांति से आनंद से जितना जीवन व्यतीत कर सकते हो उतना कर लो। बाकी तो रहना किसी के साथ कुछ नहीं है। छः फीट का आदमी हो, विश्व का प्रसिद्ध आदमी हो, करोड़पति हो, अरबपति हो, जिसके पास इतना पैसा हो कि और एक करोड़ रुपए भी दिन खर्च करे तो 500 साल जी सकता है। ऐसा आदमी भी जब जाता है तो उसकी एक लोटा ही राख होती है और उसको नदी में, गंगा नदी में बहा दिया जाता है। इतिहास खत्म। वो हड्डी कोई मछली में अंदर जो जानवर हैं वो खा लेंगे अथवा पानी में रखे रखे घुल जाएगी, एक दिन उसकी मिट्टी हो जाएगी और आपके परिवार के लोग ही वो पानी पी लेंगे, तुम्हारा डाटा समाप्त है। तो जब ऐसा होना ही है तो लाइफ में एक्सेप्टेंस लाओ ना कि हमारे साथ ये हो रहा है, बात खत्म। जो लोग टकले हो जाते हैं वो बाल उगवाने चले जाते हैं, पागल है। एक्सेप्टेंस लाओ, जो सांवले वो गोरे होने जा रहे हैं, एक्सेप्टेंस लाओ। जो दुबले वो मोटा होना चाहते हैं, मोटा आदमी दुबला होना चाहता है। अरे लाइफ में जो चीज़ चेंजेबल नहीं है उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। तो change the changeable, accept the unchangeable and left the harmful, ये आज की नीति है। कई बार चीज़ों को बदला जाता है और कई बार खुद को बदला जाता है। मेरा मानना है जब खुद को बदल सकते हो तो खुद को बदलो, जब चीज़ों को बदल सकते हो तो चीज़ों को बदलो, वरना खुशी से, शांति से, आनंद से अपना जीवन जियो। यही सार है जीवन का, बाकी तो सब व्यर्थ है। शेष आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।